Hello everyone, welcome to our channel DRx.Deepak_Pharma। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए। आज मैं इस वीडियो में henderson hasselbalch equation के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज्वाइन कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको फार्मेसी रिलेटेड अपडेट्स मिलती रहती है और नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहती है। तो दोस्तों, मैं इसमें वीडियो के थ्रू आप लोगों को समझाता हूँ और फिर handwritten notes भी देता हूँ। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे henderson hasselbalch equation के बारे में, जिसको हम पीएच इक्वेशन भी कहते हैं या buffer_equation भी कहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है inorganic chemistry, जो आप bpharmacy फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ रहे हो वहाँ पे ये पूछा जाता है। तो ये फाइव मार्क्स में पूछा जाता है आपके पेपर में। तो इसलिए मैं आज के वीडियो में आपको henderson hasselbalch equation बताने जा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, समझते हैं henderson hasselbalch equation क्या है, इसकी derivation को अच्छे से समझेंगे और अपने आप कॉपी में एग्जामिनेशन में फाड़ के आ जाओगे जिस तरह मैं आपको समझा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं buffer equation also known as Henderson Hasselbalch equation. तो इसका मतलब ये हुआ कि henderson hasselbalch equation को हम buffer_equation ये कहते हैं। अब इसको हम क्यों यूज करते हैं? Use to calculate the pH of a buffer solution. तो हम इसको यूज करते हैं कैलकुलेट करने के लिए पीएच ऑफ बफर सॉल्यूशन। तो दोस्तों देखिए, यहाँ मान लीजिए मेरा एक Acid है, Acid को हम डिसोसिएट किए तो ये किस में टूटा, H positive plus A negative. तो जो H positive है हम उसको कंजुगेटेड Acid कहते हैं और जो मेरा ए नेगेटिव उसको कंजुगेटेड बेस कहते हैं। सिंपल सा बात, हमारा एक Acid है, Acid का हमारा डिसोसिएशन हुआ तो H positive plus A negative में टूटा, जो ए नेगेटिव वो कंजुगेटेड बेस है, जो हमारा H positive वो कंजुगेटेड Acid है। अब आगे बात करते हैं, इसमें फिर हम क्या अप्लाई करेंगे, after applying law of mass action. अब हम इसमें अप्लाई करेंगे लॉ ऑफ मास एक्शन। तो लॉ ऑफ मास एक्शन में क्या होगा कि हम के ए डिसोसिएशन कांस्टेंट बोलते हैं, तो एक डिसोसिएशन कांस्टेंट टर्म लाएंगे जिसको हम के ए से डिनोट करते हैं। इसको हम कैसे लिखते हैं, concentration of product by reactant. तो कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट हमारा क्या था, कंजुगेटेड Acid और कंजुगेटेड बेस। तो इसको ब्रैकेट से लिखते हैं तो हम इसको डिनोट करते हैं कंसंट्रेशन, ठीक है। अब हमारा जो नीचे है Acid आ जाएगा, तो मतलब कि मैंने क्या बोला, डिसोसिएशन कांस्टेंट हम कैसे लिखते हैं, जो concentration of product by reactant of concentration. तो कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट यहाँ हो गया, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट यहाँ हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या किया हमने नेक्स्ट स्टेप में, अब इसको क्या किया, सिर्फ साइड को चेंज कर दिया। हमने क्या किया, A negative H A positive, इसको लेके मैंने ये साइड शिफ्ट कर दिया, ठीक है, कुछ नहीं किया। सबसे पहले हमने अप्लाई किया लॉ ऑफ मास एक्शन, फिर इसको डिसोसिएशन कांस्टेंट के टर्म में लिखा, पहले ऊपर में किया concentration of product by concentration of reactant. बस इतना करने के बाद हमने क्या किया दोस्तों, उसके बाद हम क्या किए, इसके साइड को चेंज कर दिए, ओनली शिफ्टिंग कर दिए। तो अब ये क्या है, एच ए और ए नेगेटिव को हमने इधर शिफ्ट कर दिया, तो इधर शिफ्ट कर दिया तो कैसा बना, ऐसा बना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपने इक्वेशन को ईजी बनाने के लिए हम क्या करेंगे, taking negative log both side we get. तो मतलब हम क्या करेंगे, दोनों साइड नेगेटिव लॉग लेंगे। तो अब दोस्तों, अब हम लॉग का यूज इसलिए करते हैं कि ये इक्वली हो जाए, एक साइड से अपने साइड से इक्वली हो जाए, हमारा जो इक्वेशन है इजीली क्रिएट हो जाए, सिंपली हो जाए, तो इसलिए हम लॉग का यूज करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को तो लगता होगा कि ये तो और डिफ़िकल्ट करते हैं लॉग, तो ऐसा साइंटिस्टों का कहना है कि लॉग का हम यूज इसलिए करते हैं कि हमारा जो इक्वेशन है या डेरिवेशन है वो इजी हो जाए। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो अब क्या करेंगे, लॉग ले लिया तो लॉग ले लिया, माइनस लॉग माइनस लॉग, बस दोनों साइड लगा लिया, minus log K A H A concentration by A concentration negative, फिर minus log H plus positive, ठीक है, इतना काम किया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, आपने सुना ही होगा कि now minus log H plus concentration को पीएच कहते हैं, जिसे हम पावर ऑफ हाइड्रोजन कहते हैं। तो पीएच कोई भी पूछता है पीएच क्या है, तो आप तुरंत बोलते हो कि minus log H plus positive, मतलब minus log H plus concentration, तो आप ये बताते होगे। तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं दोस्तों पीएच के फॉर्म में, ठीक है। अब यहाँ क्या माइनस लॉग है, तो अब इसको हम इंटू कर देंगे, मतलब यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा, तो minus log K A minus log K A, फिर minus log H A minus log H A. अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, ये माइनस की शिफ्टिंग हम यहाँ कर देंगे, तो ये क्या होगा, अपना एक दूसरे से चेंज कर लेगा, तो ये चेंज हो जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, माइनस लॉग के ए, ये जब अपना माइनस दे दिया इसे, तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो लॉग यहाँ पे क्या हुआ, ये अपना चेंज कर लिए, तो यहाँ चेंज करने के बाद क्या हुआ कि ए नेगेटिव ऊपर आ गया और एच ए पॉजिटिव नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, और इक्वल टू पी एच, तो हम माइनस लॉग के ए को हम इस तरह लिख सकते हैं पी के ए, जब हम माइनस लॉग एच को हम लिख सकते हैं पी एच, तो हम क्यों नहीं लिख सकते माइनस लॉग के ए को पी के ए। तो कुछ नहीं किया दोस्तों, पी के ए लिख दिया सिंपली, फिर log A negative H A, तो log A negative concentration by H A equal to P H. तो अब यहाँ हम क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं करना, बस यही टर्म को सीधा लिख देना है। बहुत से बुक में आपको इस टर्म में नहीं मिलेगा, बहुत से बुक में इस टर्म में लिखा हुआ रहता है। तो आपको बस पी के ए लॉग, मैंने ए नेगेटिव को स्टार्टिंग में क्या बताया था आप लोगों को, कंजुगेटेड बेस, ठीक है। एच पॉजिटिव को क्या बताया था, कंजुगेटेड Acid. तो हम ए नेगेटिव की जगह लिख सकते हैं कंजुगेटेड बेस, और जो हमारा एच ए था उसको हमने क्या बताया था आप लोगों को, Acid. तो हम, हम एच ए की जगह लिख सकते हैं Acid, ठीक है, इक्वल टू पी एच। तो हमारा ये Acid के लिए निकल के आ जाता है। जब हम बेस के लिए करेंगे तो दोस्तों कुछ नहीं, यहाँ पी के बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ ए के लिए करें तो ए मतलब Acid के लिए करें, यहाँ पी के बी हो जाएगा, लॉग बाकी कंजुगेटेड वही हो जाएगा, यहाँ पे Acid की जगह, Acid की जगह यहाँ पे बेस आ जाएगा, बाकी चीज़ सेम रहेगा। तो ये पी एच ऑफ बेस के लिए हम निकालेंगे तब होगा।
अब दोस्तों एक और बात बताने की हैचलबेच जो इक्वेशन है हम इसको यूज करते हैं डिस्क्राइब करने के लिए Buffer Capacity को। हम इसको किस लिए यूज करते हैं, हम यूज करते हैं हम डिस्क्राइब करने के लिए Buffer Capacity को। तो Buffer Capacity है तो आप Buffer Capacity आप जानते हो कि ये क्या होता है, एक तरह का ऐसा एबिलिटी है जो रजिस्ट चेंज इन पीएच को रोकता है, मतलब वो चेंज होने में अपने पीएच को रोकता है, ऐसी Buffer Capacity की एबिलिटी होती है। अब समझते हैं जो henderson_hasselbalch equation है इसका इंपॉर्टेंट, इसके बारे में और इम्पोर्टेंट क्या है, इसकी रिलेशनशिप क्या है। तो this equation show a relationship between, जो Acid रहेगा वो किसके साथ रिलेशनशिप अपना शो करेगा, पीएच के साथ, पीकेए के साथ और कंसंट्रेशन के साथ। तो जो Acid रहेगा वो हमारा किसके साथ करेगा, पीएच के साथ, पीकेए के साथ एंड कंसंट्रेशन के साथ करेगा, ठीक है। लेकिन जो बेस रहेगा वो किसके साथ करेगा, सिंपल है दोस्तों, पी ओ एच के साथ, पी के बी के साथ एंड कंसंट्रेशन के साथ। तो यही है दोस्तों, केमिकल स्पेसिस में अपना Acid में अलग शो करता है, बेस में अपना अलग शो करता है। तो यही रिलेशनशिप बताता है equation henderson hasselbalch equation. Acid के टर्म में आप इस तरह लिख, Acid के टर्म में किन के बीच में ये रिलेशनशिप अपना शो कर रहा है, P H, P K and concentration के बीच, एंड बेस के टर्म में किन, किन किस पे कर रहा है, बेस के टर्म में किस पे कर रहा है, P O H, P K B and concentration के टर्म में। तो देख सकते हो दोस्तों कितना इजी है, कुछ नहीं करना है दोस्तों। सबसे पहले आपको Acid लेना है, उसको डिसोसिएट कर देना है, उसको फिर हम डिसोसिएशन कांस्टेंट के टर्म में लिख देते हैं। फिर दोनों साइड टेकिंग बोथ लॉग ले लेना है, लॉग लेने के बाद minus log H plus concentration को हम पी एच बता देंगे, फिर माइनस लॉग के ए को हम पी के ए बता देंगे, और फिर हम आपको रीअरेंज मतलब अरेंज करके हम अपने अच्छे से लिख लेंगे। और ये काफ़ी सिंपल है और ये पाँच मार्क्स में आता है, तो पाँच मार्क्स के लिए अगर दोस्तों आप इतना ही लिखते हो, मैंने जितना वीडियो में बताया तो इनफ है और एक अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको इसका handwritten notes चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, मैं वहाँ पे इस वीडियो का handwritten notes अपलोड कर दूंगा। तो I hope यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। तो please like share and subscribe, also share with friend. Thanks for watching my video.